हुआ है ठीक है इतना चिलाने की जरूरत नहीं है मैं सब कुछ समझ गया हुआ हे हे तुम मैं मा के साथ डेटिंग करके आओ यहां की सेटिंग मैं देखता हूँ है बिल्कुल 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 अरे बाप रे बाप ओ बिल्कुल रेक्टेंगलर रिस्पॉंस्बिल्टी लेता हुम है चारों तरफ से नजा रखूंगा डोंट वरी लूलू है न है सेव ड्राइब सेव लाइफ सभी का फाइदा हो रहा है सिर्फ लूलो की किसमत में ही नुसाइन लिखा हुआ है लूलो जिदर भी जाता है वहां के समद्र सूख जाता है लव के बिना लाइफ मतलब नो हैपी वाइब लेकिन माइन के साथ बाइंड करने लाइक अभी तक मैं फाइन नहीं कर पाया हाट में जो धीरे ध्रेकाइन की सुनामी सुरू के बह जाती है वो भी आफ है यह चुल बुली बहुत ही फैसिस्ट है वो हर वक्त बिना मतलब जगडा करती रहती है और इंसान की बेटिया तो भूतों के बारे में सोचती ही नहीं सभी के सभी बदमाश हैं सभी हमेशा भविच्छ की और ही देखते हैं चें अरे बाप रे बाप आँखों में फिल्म दिख गया ऐसा लग रहा है जैसे सभी ने अलग कर दिया हो कभी कभी समटाइम्स ऐसा लग रहा है कि जैसे किसी ने घर से निकाल दिया हो और कभी ओफिन ऐसा लगता है मन में होने लगता है कमपन जैसे मैं हूँ हरा हुआ प्यार बिना में खो गया हूँ पानी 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 सा नी नी शा नी शा नी शा नी शा नी शा नी मुझे तो लगा कि जैसे चीन ने भारत पर आक्रमण कर दिया है महाराज मेरे दाहीने कान में अभी तक ऐसा लग रहा है जैसे तो जंगली सियारों की जंग छिड़ गई हो और बाहे कान में जैसे कोई तीर का प्रहार कर रहा हो मेरे प्यारी भूतनी जी आपके दाहे कान का सियार मेरा पाल तो नहीं है और बाहे कान में कान है मैं नहीं जानता हूं है इसके जैसरे बेवकुफ भूदिสे पहले आपने कभी देखा है माराजय। इसे उप्मा भी समझ में नहीं Yakum पूटनी की उपमा सिर्फ गधो कोई समझ आती है मेरे गाने में कोई दोज नहीं है बलकिए आपके कानों में है सुनो लिल्लो अब अगर तुम्हें बहुत ज्यादा गाने का मन करें तो फिर भुसंडी सीमा के बाहर गा कर आना हे लेकिन पानी में डूप कर गाना और यह मेरा आदेश है समझें हे हे वाह वाह जिस दिन तुम इस तरह गाना गाने लगोगे उसी दिन से सभी के सामने तुम हुआ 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 है क्या बात है डेटिंग से बाप पसा कर दिमाग इतना खराब क्यों है तुम्हारा अभी तो दिमाग में बसंत्रुतु के जैसा माहूल रहना चाहिए अरे बाप रे बाप यह तो कमाली हो गया तुम्हारे दो अंडों ने मिलकर और एक अंटा बना लिया है एक बार यहां कोईल आई तो थी अरे बापरे बापरे बाबा उसी वक्त सेटिंग करके चली गई हां ठीके ठीके परिशान मत हो लो लो इसी वक्त री सेंडिंग करके आ रहा है हां कौन सा कोई का कौन सा कोईले का अंडा है कुछ समझ में नहीं आ रहा है अच्छा अब क्या होगा अरे कोईल तो बहुत ही चालाक है कैसे टूपी पहना कर गई अरे बट लेकिन इफ आगर अरे वारे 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 यही तो अपने लोगों को बढ़ाने का रोड रास्ता है क्या यह तुम क्या कह रही हो लुल्लू ने अंडो को सेने का काम शुरू किया अगर ऐसा नहीं होता तो मैं क्यों बताती नहीं मुझे भरुसा नहीं है तो लुल्लू से गुस्सा होने की वज़ा से ऐसा कह रही है आपके पास मेरा सर बंदक रहा अगर मैं जूट बोल रही होंगी तो मैंने बार-बार कहा है मेरा हाट वीख है अगर तुम्हारे भारी भरका मिसार रखने के वज़ा से मेरा हाट फेल हो गया तो फिर तुम मेरे पास ही बंदक रहो वा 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 तुम्हें एक बात बताओं तुम दिखने में बिलकुल मर्योई चिपकली की तरह लग रही हो कोच भी छोड़ा मुझे छोड़ा लोटा दो लोटा दो उसका सर उसे लोटा दो ऐसा ने जारा देखकर मेरा दिल धड़कने लगता है अब लुलू से कुछ मत कहिएगा महराज बदमाश कहीं कि सब पालतू के आरोप है ये पालतू के आरोप नहीं है महराज महराज वो मैं कह रहा था कि बगल में छोरा और देश में धिंडोरा एक पर चकर देख लेना चाहिए कि असल में बात क्या है अरे बाप रे बाप यहां मैं समाज की भलाई करने बैठा हूं लेकिन कोई फाइदा उठाने ही नहीं है यहां बड़े बड़े आर्टिकल लिखे होते हैं कि आज कल का जमाना मदद वाला नहीं रहा असल में ऐसा नहीं है यह दूंगा नहीं बलकि चीन लूंगा वाला जमाना है चीन लूंगा वाला है कैसा लगा मेरा यह चूटा सा भाशन तुम्हें क्लेंट आ रहे हैं सच में वेल्कम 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 योल्लो तुम घोडे के अंडे को से रहे हूँ हसो सभी हसो सभी लंबी लंबी हसो हां लेकिन यह लूलू भी सबको दिखा देगा विल रहने पर ही संपत्ती मिलती है ठीक है ओफ लूलो तुम इनसानों के आसपास में रहने के बाद पश्यू-पक्षियों के चक्कर लगा रहे हो हे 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 इन सबके बाद अगर तुम फिर से भूत समाज में आने की कोशिश करोगे तो फिर सभी को ना ना सुनना पड़ेगा मैं यह तुम्हें समझा रहा हूं हे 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 के लिए अंडो का जुगाड हो गया है है कोई भी मुझे नहीं रोक सकता जैसे बुद्ध पेड़ के नीचे ग्यान प्राप्ति के बाद ही वहां से उठे थे और मैं इन अंडो के उपर तब तक बैठा रहूंगा जब तक पूट नहीं जाते हैं इन अंडो का इंतजाम मैं ने खुद किया है कि टिना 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 अंडो कि क्या हुआ लूलू अंडे फूट गया समय नहीं है समय नहीं है मैं तो जानना चाहता हूं कि इस अंडे के फूटने से क्या निकलेगा और क्या निकलेगा दिन में तारे अंडे फूटने के तो कोई लक्षण नहीं दिखाई देख। अरे बाप रे जाकर मुझे अंडरस्ट करना पड़ेगा है अनडे को फूटने के लिए ही जरूरत होती है होट होने के लिए फट से कोई उपाई थोट करना पड़ेगा अब इससे खीशने पर सारे जुगनों इंसाइड माइसेल्फ हो जाएंगे यह क्या लुलू यह सब क्या है तबियत खराब है हे बाड़े फिट गिविंग हिट अरे वारे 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 येखिएगा अब यंडा कल ही फूट जाएगा और बच्चा बाहर निकलाएगा केंडिड कोलाबरेशिन यह अंडे कब तक फूटेंगे क्या लगता है आपको सर इधर आओ तुम्हें चेक करना पड़ेगा सेर मैंने फैसला किया था कि मैं बुद्ध की तरह सिध्ध होने के बाद ही अंडे के उपर से उठूँगा बाधा कहां आ रही है बताईए बादा नहीं आई है जैसा तुम चाहते थे वैसा ही हुआ है लेकिन जरा उल्टी तरह से सिध्ध करके नहीं बलकि तुम इसे पका कर उठे हो सारे अंडे पक गए हैं हुआ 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 है